नमस्कार दोस्तों, एग्रीटेक न्यूज चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है स्टेरिलाइजेशन यानी निर्जर्मीकरण, यानी हम किसी भी उत्पाद को किस प्रकार से निर्जर्मीकृत करेंगे यानी बैक्टीरियाओं से रहित करेंगे। तो आइए हम जानते हैं कि निर्जर्मीकरण का प्रोसेस कैसे होता है, इसके ऑब्जेक्ट क्या हैं, इसकी डेफिनेशन क्या है, इसके लाभ और हानियाँ क्या-क्या हैं, तो इनके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। तो आइए चलते हैं। तो जो दोस्त हमारे चैनल पे नए आए हैं तो सबसे पहले हमारे एग्रीटेक न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि उन्हें यहाँ से एग्रीकल्चर से जुड़ी, डेयरी से जुड़ी और जॉब से जुड़ी नोटिफिकेशंस मिलती रहती हैं। तो आइए दोस्तों वॉच करते हैं। तो सबसे पहले इसकी हम डेफिनेशन पढ़ते हैं। इसकी डेफिनेशन क्या है कि दूध को एक उच्च तापक्रम पर गर्म करके, दूध को एक उच्च तापक्रम पर गर्म करके सामान्य तापक्रम पर ठंडा करना स्टेरिलाइजेशन कहलाता है। क्योंकि उच्च तापक्रम का मतलब है अधिक टेम्परेचर, क्योंकि पाश्चराइजेशन का जो हमारा टेम्परेचर होता है वो तिरसठ डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर होता है, जिसमें हम तीस मिनट तक गर्म करते हैं, जो L T L T process कहा जाता है। तो इसमें क्या करते हैं, इसमें हम टेम्परेचर को बढ़ा देते हैं, तापक्रम अधिक कर देते हैं। तो तापक्रम अधिक इसलिए करते हैं कि दूध में उपस्थित हानिकारक बैक्टीरिया नष्ट हो जाएं, दूध हमारा अच्छी क्वालिटी का हो जाए और उसकी कीपिंग क्वालिटी भी बढ़ जाए, यानी उसकी संग्रह क्षमता बढ़ जाए और अधिक समय तक वो रखा रहे। यानी मेथड में इसके आगे हम क्या करते हैं कि दूध को लगभग 115 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम पर गर्म करके तुरंत सामान्य तापक्रम पर या कमरे के तापक्रम पर ठंडा करते हैं। और ये विधि 115 डिग्री सेंटीग्रेड पर रूम टेम्परेचर पर, यानी इतना ही सिर्फ इसमें याद रखना है कि 115 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम होता है और 30 से 37 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम पर ठंडा करना है। ये प्रोसेस यहीं पे ख़त्म हो जाता है। यहाँ पे देखो हमने समय नहीं लिखा है तो वो चीज़ हम मेंशन नहीं कर पाए हैं, तो उसको हम आप लोगों को फिर से बता दे रहे हैं। डेफिनेशन एक बार फिर से समझ लो। दूध को 115 डिग्री सेंटीग्रेड पर लगभग 15 मिनट तक गर्म करके सामान्य तापक्रम पर या कमरे के तापक्रम पर ठंडा किया जाता है। यहाँ पे 15 मिनट टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, तो आप इसको नोट कर लेना कि 15 मिनट तक ही दूध को गर्म करते हैं। इसका ऑब्जेक्ट क्या है, तो ऑब्जेक्ट में यही है कि पैथोजेनिक और नॉन पैथोजेनिक दोनों प्रकार के बैक्टीरिया इस तापक्रम से नष्ट हो जाते हैं। ये दूध में पूरा प्रोसेस प्रयोग करते हैं। अगर अन्य उनका करना है, सब्जियों का करना है, फलों का करना है, या पानी का करना है या हमें बर्तनों का स्टेलाइजेशन करना है तो उनके लिए अलग अलग प्रोसेस आते हैं। जैसे सब्जियों का स्टेलाइजेशन करना है तो लोग पानी में पानी को गर्म कर देते हैं, उसमें टेम्परेचर पानी का तेज़ कर देते हैं, उसका छिड़काव सब्जियों के ऊपर कर देते हैं या फिर गर्म पानी से, गर्म पानी में सब्जियों को प्रवाहित कर देते हैं, ये कर देते हैं सब्जियों और फलों के साथ। दूध के साथ क्या करते हैं, दूध के साथ बोतलों में पैक करके कभी कभी दूध की बोतलों को स्टेलाइज करते हैं, कभी दूध को पहले स्टेलाइज कर लेते हैं, उसके बाद उसकी पैकेजिंग करते हैं या फिर पैकेजिंग करने के बाद फिर से स्टेलाइजेशन कर, कर लेते हैं, तो उसे हम डबल स्टेलाइजेशन कहते हैं, क्योंकि पहले कर लिया गया फिर बाद में बोतल में पैक करने के बाद फिर से स्टेलाइज कर दिया गया। अच्छा, बर्तनों को स्टेलाइज करने की बात जब आती है तो बर्तनों को कुछ इस प्रकार स्टेलाइज करते हैं, जैसे कि क्लोरीन वाटर ले लेते हैं या अन्य कोई रसायन है, उन रसायनों से बर्तनों में उपस्थित सभी प्रकार के बैक्टीरियाओं को मार दिया जाता है या नष्ट कर दिया जाता है, जिससे कि हम किसी भी कार्य में जो उन बर्तनों को प्रयोग में लाएँ तो वो उत्पाद जो उन बर्तनों में भरा जाएगा उस उत्पाद में कोई भी इन्फेक्शन ना फैले, इसलिए हम बर्तनों का भी स्टेलाइजेशन करते हैं। चलिए जानते हैं इनके लाभ और हानियाँ क्या-क्या हैं, इनसे लाभ क्या-क्या मिलते हैं और हानियाँ क्या-क्या मिलती हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इनके प्रॉफिट की। तो जो निर्जर्मीकरण दूध है वो हवा बंद बोतलों में भरकर किसी भी तापमान पर बिना परिवर्तन के एक लंबे समय के लिए रखा जा सकता है, यानी बोतलों में भर दिया गया निर्जर्मीकृत दूध और अधिक से अधिक समय तक रखा जा सकता है, क्योंकि मैंने पहले ही बताया है कि दूध की कीपिंग क्वालिटी बढ़ाने के लिए ही स्टेलाइजेशन किया जाता है या अन्य उत्पादों की कीपिंग क्वालिटी बढ़ाने के लिए ही स्टेलाइजेशन किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, इस दूध को उपभोग के लिए उन स्थानों तक भेजा जा सकता है जहां दूध उपलब्ध नहीं होता है तथा पाश्चरीकरण की या पाश्चराइजेशन की कोई सुविधा उपलब्ध नहीं होती। यानी दूध गर्म करने की अच्छी सुविधाएं जहां पर नहीं उपलब्ध होती हैं वहां पे ऐसा दूध हम भेज सकते हैं, क्योंकि ये दूध रास्ते में ट्रांसपोर्ट के समय ख़राब नहीं होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, इस दूध को एक जगह से दूसरी जगह भेजने के लिए रोधी टैंक या ठंडा करके भेजने की ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, भेजने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यानी कुछ ऐसे रोधी टैंक होते हैं जिनमें टेम्परेचर मेंटेन किया जाता है, उनको ठंडा किया जाता है, ठंडा करके दूध को भेजा जाता है ताकि रास्ते में दूध गर्मी के प्रभाव की वजह से ना ख़राब हो। इसलिए यानी कि हम स्टेलाइज अगर कर देंगे दूध को तो उसे गर्मी या अन्य टेम्परेचर से कोई मतलब नहीं रहता है, वो दूध सुरक्षित और उसकी कीपिंग क्वालिटी अच्छी हो जाती है, वो किसी भी टेम्परेचर पे वहाँ पे पहुँचाया जा सकता है। और आगे भी इसके पॉइंट हैं, उनकी हम बात करते हैं। इस दूध के सेवन से मनुष्य में कोई भी बीमारी नहीं फैलती, क्योंकि सभी प्रकार के बैक्टीरिया का ऑक्सीकरण नहीं हो पाता है। यानी बैक्टीरियाओं का जब ऑक्सीकरण नहीं होगा तो बीमारी कैसे फैलेगी। दूध में सबसे मुख्य बीमारी तो ट्यूबरक्लोसिस बताया जाता है, जिसके बैक्टीरिया का नाम होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। अगर दूध का ढंग से पाश्चराइजेशन आपने नहीं किया है, ढंग से दूध को गर्म नहीं किया है, ढंग से उबाला नहीं है, तो उसमें ये बैक्टीरिया उपलब्ध रहता है।
नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, दूध का लाइपेज एंजाइम नष्ट हो जाता है, जिससे दूध की वसा का ऑक्सीकरण नहीं होता है। हाँ, अगर यहाँ पे लाइपेज एंजाइम की बात करते हैं, दूध का अगर स्टेलाइजेशन हो गया है तो लाइपेज एंजाइम जरूर नष्ट हो जाएगा। तो ये टेस्ट हम कंप्लीट मानते हैं कि हाँ लाइपेज एंजाइम नष्ट हो गया है, इसलिए हम मानते हैं कि हाँ हमारा दूध स्टेलाइज हो गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, दूध में दही का खिंचाव कम हो जाता है, इससे छोटे बच्चे उसको आसानी से पचा सकते हैं, क्योंकि दूध में किसी भी प्रकार के बैक्टीरिया नहीं बचे हैं, किसी भी प्रकार का फर्मेंटेशन करने का कोई भी प्रोसेस नहीं बचा है, तो दूध को बच्चे भी आसानी से हजम कर सकते हैं। क्योंकि छोटे बच्चों में क्या होता है, लैक्टोज हजम नहीं होता है, तो क्या है इसमें दूध अधिक से अधिक टेम्परेचर पे गर्म हो जाता है और बच्चों के लिए अच्छी तरीके से पचाने वाला दूध बन जाता है। नेक्स्ट अब इसके हानियों की बात करते हैं, तो इसमें हम मुख्य हानियाँ क्या-क्या हैं। दूध का पोषक मान कम हो जाता है, यानी इसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू कम हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, प्रोटीन का जैविक मान कम हो जाता है। तो प्रोटीन परसेंट जो दूध में होता है तीन से चार परसेंट लगभग होता है, वो भी कम हो जाता है। दूध का घुलनशील कैल्शियम अघुलनशील अवस्था में बदल जाता है। तो दूध में जो कैल्शियम होता है घुलनशील अवस्था में, जिसे हम मिनरल्स कहते हैं, दूध में जो मिनरल्स या अस होता है, उस मिनरल्स को हम, उस मिनरल्स में कैल्शियम होता है, फास्फोरस होता है और विटामिन्स होते हैं, तो वो अघुलनशील अवस्था में आ जाता है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, दूध की लैक्टोज तथा प्रोटीन परिवर्तित होकर क्रमशः कैरामल पदार्थ तथा सल्फाइडिल बनाती है और दूध में जलगंध पैदा हो जाती है। यानी दूध में जो लैक्टोज और प्रोटीन होते हैं, अधिक गर्मी की वजह से, अधिक गर्म करने की वजह से इनमें जली गंध आ जाती है। जल गंध यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे जली गंध यानी कुक्ड फ्लेवर आ जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है, विटामिन सी 50% और विटामिन बी 30% नष्ट हो जाता है। हमने यहाँ पे बताया था कि विटामिन सी ज़्यादा से ज़्यादा नष्ट हो जाता है और विटामिन बी 30% तक नष्ट हो जाता है। ओके, थैंक यू दोस्तों।